A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का Education Key86 में। और एक बहुत बड़ी भर्ती की बात हो रही है यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर में। जी हाँ, राष्ट्रीय बैंक की नौकरी करना चाहते हैं या आप पीओ बनना चाहते हैं तो आपके लिए ये सुनहरा अवसर है, इस वीडियो को जरूर देखिएगा। दोस्तों 1100 से भी ज़्यादा, करीब ग्यारह सौ सड़सठ पदों की ये vacancy IBPS ने जारी कर दिया है इसका नोटिफिकेशन। तो इसके इंपॉर्टेंट डेट्स क्या-क्या है और Eligibility क्राइटेरिया क्या होंगे, vacancy कैसी निकाली गई है, कौन-कौन से बैंक में इसकी टोटल vacancy है, इन सब का ब्यौरा दूंगा आपको इस वीडियो के माध्यम से। इनफैक्ट आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं Eligibility क्राइटेरिया और एग्जाम के पैटर्न भी बताऊंगा, तो पूरा वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने जा रहा है। और कुछ स्पेशल अनाउंसमेंट, जी हाँ दोस्तों, इस vacancy को लेकर किया गया है, वो भी आप जरूर देखिएगा वीडियो के अंत में। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि ऐसे ही पल पल की अपडेट के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। दोस्तों आप हमारा टेलीग्राम भी ज्वाइन कीजिए, चैनल पे आएंगे और अबाउट वाले सेक्शन पे जाएंगे और वहां पे ये सारे लिंक्स दिए गए हैं सोशल मीडियाज़ के, जो कि आप हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हैं इन सभी पे। लेकिन टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि कोई भी नोटिफिकेशन अगर यूट्यूब आप तक नहीं पहुंचाता है तो ये शेयर करने पर आप तक जा सके। दोस्तों एक सबसे बड़ी अपडेट यहाँ पे आज सुबह मैंने दी है आपको, जो कि बीपीएससी के माध्यम से भी एक और नौकरी निकाली गई है। इस वीडियो को खासकर जरूर देखेंगे आप। चलिए अब मैं आपको लेकर चलता हूं उन सबके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे जो कि जारी किया गया है दोस्तों यहां से, जी हां, IBPS की तरफ से। आप IBPS के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। जी हां, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। दोस्तों ये vacancy निकाली गई है करीब ग्यारह सौ सड़सठ पदों के लिए और ये बैंकिंग जो सेक्टर है दोस्तों, यहाँ पे bank of Baroda, bank of India, bank of Maharashtra, Canara bank, central bank of India, Indian bank, Indian overseas bank, Punjab national bank, Punjab Sind bank और यूको बैंक और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में इनकी नियुक्तियां होने जा रही हैं। दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पे देखिए आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं 5 अगस्त यानी कि आज से लेकर 26 अगस्त तक। तो ये नोटिफिकेशन कल शाम को ही जारी कर दिया गया था दोस्तों 8 बजे के करीब, जो कि मैंने आपको इंटीमेट भी किया था जब बिहार दरोगा का वीडियो दिया था कि कुछ बड़ी vacancy आने वाली है, तो उसमें बताया भी था। तो यहाँ पे ये अपडेट किया गया है 26 अगस्त तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अच्छा, पेमेंट कितना है यहाँ पे, पेमेंट कब से कब तक कर सकते हैं, तो 26 अगस्त तक आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। आप इसके लिए जो भी छात्र एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं वो प्री एग्जाम ट्रेनिंग के लिए भी सितंबर 2020 तक कराई जाने की बात की जा रही है। और यहाँ पे आपका कंडक्ट जो होगा 21 सितंबर से 26 सितंबर के मध्य में आपका ट्रेनिंग करा लिया जाएगा। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एस सी एस टी और जो भी कैंडिडेट हैं उनके लिए है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे डाउनलोड कॉल लेटर तो अक्टूबर में इसका मोस्ट प्रॉब्ली एग्जाम लेने की बात की जा रही है। तो टेंटेटिव है अभी, क्योंकि देखिए कोविड नाइन्टीन के चलते बहुत सारे एग्जाम को डिले किया जा रहा है, तो अभी ये टेंटेटिव है, लेकिन ये अपने समय पे इसको रिलीज़ किया गया है इस नोटिफिकेशन को, इसलिए ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है।
ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो होगा आपका प्रीलिम्स का, वो तीन अक्टूबर से लेकर ग्यारह अक्टूबर के मध्य में कंप्लीट किया जाएगा। रिजल्ट इसका अक्टूबर नवंबर के लास्ट तक दे दिया जाएगा। और डाउनलोड करना आपको मेंस के लिए अपना कॉल लेटर तो नवंबर में आप डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि इसका एग्जाम 28 नवंबर को शेड्यूल किया गया है मेंस का भी। तो बहुत ही जल्दी और बहुत तेज़ी से, क्योंकि देखिए कोविड नाइन्टीन के चलते बहुत सारे बैंक की नौकरियाँ भी रुकी हुई हैं, इसलिए यहाँ पे ये अपडेट आपको बहुत ही तेज़ और नवंबर तक फाइनली इसका मेंस ले लिया जाएगा। उसके बाद इसका रिजल्ट दिया जाएगा दिसंबर में, जनवरी में इसका जो है इंटरव्यू सेशन रखा जाएगा और यहाँ पे प्रोविजनल अलॉटमेंट जो होगा अप्रैल 2021 तक आपको फाइनली कर दिया जाएगा। तो देखिए समय तो लगता है, लेकिन आपके पास समय बहुत कम है, क्योंकि प्रीलिम्स की तैयारी और मेंस की तैयारी करना है आपको, तो आपको अपने टाइम शेड्यूल को बनाना होगा और इतनी स्पीड में आपको प्रैक्टिस शुरू करनी होगी, तैयारी शुरू करनी होगी कि ये सारी चीज़ें कवर कर सकेंगे। दोस्तों ये तो हो गई आपके एग्जाम इंपॉर्टेंट डेट्स को लेकर बातें, लेकिन हम वैकेंसी की बात करें तो टोटल वैकेंसी यहाँ पे ग्यारह सौ सड़सठ पदों की टोटल वैकेंसी है जो कि मेंशन की गई है यहाँ पे दोस्तों पीओ के पोस्ट के लिए। ये पीओ के पोस्ट के लिए आपको यहाँ पे जो भी अपडेट दिए गए हैं वो आप तक शेयर किए जा रहे हैं। कौन-कौन से बैंक में कौन-कौन सी कैटेगरी से कितनी कितनी सीटें हैं यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। इसका नोटिफिकेशन मैंने दे दिया है आपको टेलीग्राम पे, वहाँ से जाके भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो टोटल है दोस्तों यहाँ पे अगर हम वैकेंसी की बात करें तो ग्यारह सौ सड़सठ पदों की ये टोटल वैकेंसी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ और ये देखिए, ये आप कैटेगरी में किस बैंक में कितनी नोटिफिकेशन है ये भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों प्रोविजनल है आपका भी अलॉटमेंट, जो कि आपको बताया जा रहा है कि ग्यारह सौ सड़सठ पद है यहाँ पे, लेकिन इसको घटाया और बढ़ाया जा सकता है एज फॉर द IBPS, ठीक है, अगर वो चाहते हैं तो। अब सबसे बड़ी बात है यहाँ पे कि कौन से छात्र इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। तो देखिए जिनका एज क्राइटेरिया 20 साल मिनिमम होना चाहिए, ठीक है, और मैक्सिमम 30 ईयर, तो 30 साल के अगर आप हैं तो उससे पहले ही आवेदन कीजिएगा, अन्यथा एक 30 साल एक दिन भी अगर आपका एक्सीड करता है तो आपका एज यहाँ पे डिले हो जाएगा और आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। देखिए 2 अगस्त 1990 से पहले के जन्मे नहीं होने चाहिए और 1 अगस्त 2000 के बाद के जन्मे नहीं होने चाहिए। आपका डेट ऑफ बर्थ ऐसा यहाँ पे बोला गया है, चाहे आप मेल हैं या फीमेल हैं, दोनों ही कैंडिडेट यहाँ पे Eligibility फुलफिल करते हैं तो आप इसके लिए आवेदन जरूर करेंगे। तो ये एक एज क्राइटेरिया को लेकर हो गया यहाँ पे। दोस्तों अगर हम बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर तो यहाँ पे as for the per student यहाँ पे जो भी कैंडिडेट अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिए हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या फिर approval of government regulatory bodies के थ्रू उनका जो है डिग्री कंप्लीट होना चाहिए, मतलब कि कम से कम आपका जो डिग्री है एज ए ग्रेजुएट आप होने चाहिए, then you can apply for the post PO, ठीक है, आप ध्यान रखेंगे। और आपका Appearing on the marksheet और provisional certificate issued by the universities और इंस्टीट्यूट, ठीक है, in the case of the result of the particular examination is posted on the website of the university institute web page. देखिए आपके पास अगर आपने एग्ज़ाम दिया है और एग्ज़ाम देने के बाद आपका मान लीजिए रिजल्ट रुका हुआ है, मतलब आपने एग्ज़ाम दे दिया और इंटरनेट पे उसका रिजल्ट आ चुका है, देन यू कैन अप्लाई, मतलब आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपका रिजल्ट यहाँ पे आउट हो चुका है तो, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग अपीयरिंग में हैं तो आप आवेदन नहीं कर सकते हैं, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। तो ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो गया, यहाँ से जो भी कैंडिडेट यहाँ पे ग्रेजुएट है वही छात्र यहाँ पे आवेदन करेंगे इन सभी पदों के लिए। आइए सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं दोस्तों। यहाँ पे IBPS जो पीओ का पोस्ट है ये आपको मैनेजमेंट ट्रेनिंग का पोस्ट कहा जाता है। तो इसके लिए जो छात्र यहाँ आवेदन करेंगे उनको यहाँ पे एक प्रीलिम्स टेस्ट ली जाएगी। उस प्रीलिम्स टेस्ट में इंग्लिश, मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे, जहाँ पे इंग्लिश 30 और एप्टीट्यूड 35 और रीजनिंग 35 के होंगे, जहाँ पे आपको इतने मार्क्स होंगे, यानी कि 100 क्वेश्चन जो है 100 मार्क्स के जो सवाल होंगे यहाँ पे आपसे, आपको यहाँ पे जी हाँ क्वालिफाई करना पड़ेगा। ये क्वालिफाइंग नेचर का एग्जाम होता है, यहाँ पे कट ऑफ निर्धारित नहीं किया जाता है। कट ऑफ चूंकि मेंस में होगा और वहाँ से फिर आपको इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट किया जाएगा। तो कैंडिडेट के पास जी हाँ 20 मिनट आपको दिया जाता है बाकी सारे प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए, और उसके बाद हर एक सेक्शन में 20 मिनट आपको मिलेंगे इसको कंप्लीट करने के लिए। Qualifying in each of the three test, आपको तीनों ही टेस्ट में यहाँ पे क्वालिफाइंग करना पड़ेगा। और minimum cut off marks to be the decided by the IBPS, ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर है, इसका कट ऑफ जो है IBPS ही डिसाइड करती है। अब जो सिलेक्शन प्रोसेस का जो मेंस का पैटर्न है वो देख लेते हैं। ये मेंस के लिए पैटर्न कुछ इस तरह का है दोस्तों कि रीजनिंग भी रहेगा और कंप्यूटर एप्टीट्यूड भी रहेगा। 45 क्वेश्चन होंगे, 60 नंबर के होंगे, 60 मिनट का टाइम दिया जाएगा। जनरल इकोनॉमिक और बैंकिंग अवेयरनेस जीए की बात कर लें तो 40 क्वेश्चन होंगे और ये 40 नंबर के होंगे और इसके लिए 35 मिनट आपको दिए जाएंगे। हर सेक्शन के लिए अलग-अलग टाइम स्लॉट फिक्स किया जाता है मेंस के लिए। इंग्लिश की बात कर ले तो 35 जी हाँ और 40 नंबर के होंगे, 40 मिनट का आपको यहाँ पर जी हाँ टाइम दिया जाएगा। डेटा एनालिस्ट और इंटरप्रिटेशन का जो क्वेश्चन होगा यानी कि एप्टीट्यूड के क्वेश्चन होंगे, यहाँ पे 35 नंबर के क्वेश्चन होंगे और 60 नंबर मिलेंगे आपको। 35 क्वेश्चन पे 60 नंबर मिलेंगे, जिसके लिए आपको 45 मिनट का टाइम दिया जाएगा। और इंग्लिश की बात कर ले यहाँ पे तो दोस्तों यहाँ पे रिटन टेस्ट होता है आपका, जी हाँ लैंग्वेज टेस्ट होता है, लेटर राइटिंग लिखने को मिलेगा, एसे लिखने को मिलेगा, दो ही क्वेश्चन होंगे और 25 नंबर के क्वेश्चन होंगे, लेकिन आपको इसके लिए 30 मिनट का टाइम दिया जाएगा, आधे घंटे का। तो ये कंप्लीट अगर देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पे आपसे ये पूरे एग्जाम का पैटर्न है और हर एक गलत क्वेश्चन पे आपको 0.25 नंबर कट भी कर लिए जाएंगे। तो ये आपका मेंस का पैटर्न हो गया। उसके बाद आपका यहाँ से सिलेक्शन होता है तो then you can apply for interview session, ठीक है, आप यहाँ पे इंटरव्यू के लिए फिर अप्लाई कर सकेंगे और आपका इंटरव्यू होगा और फाइनली सिलेक्शन कर लिया जाएगा। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि इस फॉर्म को आप भी आवेदन कर सकते हैं और कैसे आवेदन करना है तो ऑनलाइन आवेदन करना है 5 अगस्त से 26 अगस्त के बीच में। आप अपना एक पासपोर्ट साइज का फोटो स्कैन करके और सिग्नेचर स्कैन करके रख लीजिएगा और साथ में लेफ्ट थंब का इंप्रेशन भी स्कैन करके आपको रखना होगा। इस फॉर्म को भरते समय इन सभी चीज़ों का ध्यान देना होगा जो कि पारा नंबर आई में यहाँ पे सब मेंशन किया गया है। दोस्तों सिग्नेचर और फोटो का साइज यहाँ पे भी मेंशन किया गया है, आप उसको ध्यान रखेंगे और उसी के रिगार्डिंग ही आप फॉर्म भरेंगे। फॉर्म भरना है अगर आपको सीखना है, जानना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कमेंट करना होगा, मैं इसका एक फॉर्म भर के भी आपको बता दूंगा। दोस्तों सिग्नेचर जो है आपका कैपिटल लेटर में नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। रनिंग जो है आप सिग्नेचर करते हैं और जो लेफ्ट थंब इंप्रेशन है वो जो है आपका स्कैन होना चाहिए प्रॉपर, और ये जो थोड़ा सा धुंधला टाइप का होना होता है उस तरह से नहीं होना चाहिए, ध्यान रखेंगे इस चीज़ का। अच्छा, यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट करना है तो कितना करना है, तो फीस है यहाँ पे दोस्तों जो छात्र एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी से हैं वो छात्र यहाँ पे एक सौ पचहत्तर रुपये का फीस भरेंगे और बाकी जो छात्र हैं वो आठ सौ पचास रुपये का फीस भरेंगे, यहाँ पर आवेदन करेंगे इसके लिए। जी हाँ, अब मैंने आपको सारा डिटेल आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दिया है, कोई भी चीज़ आपको ऐसा है नहीं है यहाँ पे जो कि छूट सकता है। तो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये सारी डिटेल आपको बताना था यहाँ पे। अब रही बात कि फॉर्म को कैसे आवेदन करना है, इसके लिए अगर आप लोग वीडियो चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का कमेंट आएगा तो हम लोग इसके लिए एक वीडियो बनाकर भी आपको दे देंगे। तो ये वैकेंसी पब्लिश की गई है दोस्तों कल शाम में ही, मैंने आपको बताया है। आज से यानी कि पाँच अगस्त से आप इसके लिए आवेदन करना शुरू कर सकते हैं। लास्ट डेट है छब्बीस तारीख का। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। फिर भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा। आपके लिए ऐसी वीडियो लगातार बनाकर आते रहेंगे। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।